नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से NUTRITION99 में। दोस्तों, मार्केट में आपने ऐसा सत isabgol नाम का प्रोडक्ट देखा होगा, लेकिन बहुत से लोग ये नहीं जानते कि ये क्या है, कैसे इस्तेमाल करना है। आजकल की जनरेशन तो बहुत कम जानती है। तो चलिए बात करते हैं इसके बारे में कि इसका क्या फ़ायदा है। दोस्तों, इसे isabgol कहा जाता है। एक्चुअली ये एक तरह की भूसी है। isabgol प्लांटागो ओवाटा नाम का एक पौधा होता है, उसी से निकलता है। तो चलिए अब जल्दी से बात करते हैं इसके फ़ायदों के बारे में। दोस्तों, ये एक तरह का फाइबर है और लैक्सेटिव का काम करता है, इसलिए ये आपके पेट के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद माना जाता है। ज़्यादातर जो पेट के डॉक्टर हैं वो isabgol लेने की सलाह बहुत ज़्यादा देते हैं। पहले के ज़माने में भी isabgol हर किसी के घर में रहता ही था। ये आपकी कब्ज़ को दूर करने का काम करता है। पेट से जुड़ी तमाम दिक्कतें सिर्फ कब्ज़ की वजह से ही होती हैं। अगर आपका पेट अच्छे से साफ़ नहीं होता तो आपको isabgol का सेवन करना चाहिए। isabgol में फाइबर की अधिक मात्रा पाई जाती है, लैक्सेटिव की तरह वो काम करती है। तो isabgol को पानी में मिलाकर खाने से एक घंटे बाद ज़रूर लेना चाहिए और रात को सोने से पहले लें। ये आपकी आंतों और मांसपेशियों में गतिशीलता बढ़ाता है और जिससे आपका पेट अच्छे से साफ़ होता है। दोस्तों, अगर आपको डायबिटीज़ है तो डायबिटीज़ में भी ये फ़ायदेमंद रहता है। ये आपके शरीर में ग्लूकोज़ के अवशोषण की प्रक्रिया को धीमी कर देता है और डायबिटीज़ को नियंत्रित करने में मदद मिलती है। तो अगर आप डायबिटिक हैं तो इसका सेवन भी कर सकते हैं अपनी डॉक्टर की सलाह लेकर। मोटापे से आजकल हर कोई तीसरा आदमी परेशान है। तो मोटापा सिर्फ आपकी एक्सरसाइज करने से ही कम नहीं होगा। ऐसे बहुत से मामले देखे गए हैं जिनमें आपका पेट अगर अच्छे से साफ़ ना हो, आपका डाइजेशन सही ना हो, तब भी वज़न बढ़ने लगता है और वज़न कम नहीं होता। तो ऐसे में आपको isabgol का सेवन करना चाहिए जो कि पेट अच्छे तरीके से साफ़ करता है और वज़न कम करने में आपको मदद मिलती है। अगर आपको बवासीर, फिशर की प्रॉब्लम है तो उसमें भी यह फ़ायदा देता है। मैंने पहले भी बताया कि आपको कब्ज़ की समस्या है तो आपको इसका सेवन करना चाहिए। अगर कब्ज़ बढ़ती रहे तो वह बवासीर का रूप धारण कर लेती है। यह नसों में सूजन पैदा करती है, जिससे कि आपको बैठने या फिर चलने में भी कई बार परेशानी होने लगती है। तो बवासीर में अगर आप इसका सेवन करते हैं तो यह आपके मल को नरम बनाता है, जिससे कि मल त्याग में आपको फ़ायदा मिलता है और दर्द से भी राहत मिलती है। दोस्तों, यह आपके दिल के लिए भी फ़ायदेमंद माना जाता है। isabgol की भूसी में कोलेस्ट्रॉल बिल्कुल भी नहीं होता और फाइबर की मात्रा अच्छी मात्रा में पाई जाती है। शोध के अनुसार isabgol जैसे फाइबर से भरपूर चीज़ों को अपनी डाइट में ज़रूर शामिल करना चाहिए। अगर आपकी डाइट में फाइबर की मात्रा बहुत कम है तो आपको इसका सेवन ज़रूर करना चाहिए। यह आपके हृदय की मांसपेशियों को मजबूत बनाने में मदद करता है।
इसबगोल सिर्फ कब्ज़ में ही फ़ायदा नहीं देता, इसके अलावा अगर आपको डायरिया की प्रॉब्लम है, लूज़ मोशन की प्रॉब्लम है, उसमें भी यह फ़ायदा देता है। अधिकांश डॉक्टर डायरिया के घरेलू उपाय के रूप में इसबगोल का सेवन करने की ही सलाह देते हैं। डायरिया होने पर इसबगोल को दही के साथ मिलाकर खाना चाहिए। दही में प्रोबायोटिक होते हैं और यह संक्रमण को जल्दी ठीक करने का काम करते हैं। यह एसिडिटी में भी फ़ायदेमंद है। कई बार हानिकारक चीज़ें खा लेने के बाद एसिडिटी बनना आम बात है या फिर पार्टी वगैरह की चीज़ें खाने से एसिडिटी की समस्या हो जाती है। तो एसिडिटी की वजह से पेट फूलने लगता है और खट्टी डकारें आने लगती हैं। तो ऐसे में भी आपको isabgol की भूसी का सेवन ज़रूर करना चाहिए। तो दोस्तों, जहाँ जिस चीज़ के फ़ायदे हैं वहीं कुछ नुकसान भी हो सकते हैं। तो अब हम बात करते हैं कि इसके नुकसान क्या हैं। कई बार इसबगोल का ज़्यादा सेवन करने से पेट में मरोड़ वगैरह होने लगते हैं या फिर सूजन हो जाती है। कुछ लोगों को यह सूट नहीं करता। कई बार यह दवाई के असर को भी कम कर देता है और इसमें फाइबर बहुत ज़्यादा मात्रा में पाया जाता है, तो यह भूख में भी कमी ला देता है और पेट में भारीपन फील होता है। तो अब हम बात करते हैं कि इसबगोल का सेवन कैसे करना चाहिए। दोस्तों, एक गिलास गर्म पानी में एक से दो चम्मच इसबगोल की भूसी मिलाएं और रात को खाना खाने के बाद इसका सेवन करें। अगर आपको दस्त की समस्या है या फिर पेट में बहुत मरोड़ वगैरह है तो आप इसका सेवन रात को दही के साथ भी कर सकते हैं। दही के साथ खाना यह बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद माना जाता है। अगर आपका पेट अच्छे से साफ़ नहीं होता तो आप इसका सेवन त्रिफला चूर्ण में मिलाकर भी कर सकते हैं। आप एक चम्मच त्रिफला पाउडर लें और दो चम्मच इसबगोल की भूसी मिलाकर गर्म पानी के साथ सेवन कर लें। तो ये था इसबगोल के बारे में। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है, इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। Thank you, thank you so much.